नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है Manoj Ki Filmi Duniya में। सत्तर के दशक का वो हैंडसम हंक एक्टर जिसने अपने कैरियर में एक से बढ़कर एक फिल्मों में काम किया। एक्टर की ना सिर्फ एक्टिंग के लोग दीवाने थे बल्कि उनकी खूबसूरती पर तो उनकी को-स्टार मर मिटने को तैयार थी। इस एक्टर की खूबसूरती ने ही इसे कभी स्टार नहीं बनने दिया, नहीं तो ये एक्टर अमिताभ बच्चन को भी टक्कर दे सकता था। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा दोस्तों। और हाँ, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे शेयर और एक लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों। हिंदी सिनेमा का वो जाना माना अभिनेता जिनकी पॉपुलैरिटी न सिर्फ भारत में बल्कि विदेशों में भी काफ़ी थी। खुद शर्मिला टैगोर भी एक समय में उन्हें पहली बार देखते ही एक्टिंग तक भूल गई थी। रोमांटिक रोल ने इस एक्टर का ऐसा पीछा किया कि इन्हें अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका ही नहीं मिला और यही वजह रही कि वो कभी सुपरस्टार नहीं बन सके। अपने दौर के वो हैंडसम हंक जिन्होंने महज दस साल की उम्र में ही एक्टिंग की दुनिया में कदम रख दिया था, सबसे पहले अपने भाई राज कपूर के निर्देशन में बनी फिल्म आग में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया था। वो कोई और नहीं बल्कि दिग्गज अभिनेता शशि कपूर थे। बतौर हीरो वो पहली बार साल उन्नीस सौ इकसठ में नजर आए थे। उन्होंने यश चोपड़ा की पॉलिटिकल ड्रामा धर्मपुत्र में अपनी पहचान बनाई थी। इस फिल्म के बाद उन्होंने अपना लोहा उन्नीस सौ पैंसठ में आई दो फिल्मों वक्त और जब जब फूल खिले से मनवाया। उनकी ये दोनों ही फिल्में ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। शशि कपूर ने चार दशक तक सिनेमा की दुनिया पर राज किया। अपने गजब के एक्टिंग टैलेंट की वजह से उन्हें national award, Filmfare award, Padma Bhushan और दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। कैरियर में एक वक्त ऐसा भी था जब उन्होंने महज सौ रुपये की साइनिंग अमाउंट लेकर एक नए डायरेक्टर की फिल्म में काम किया था। बात साल उन्नीस सौ बयासी की है। रमेश शर्मा बतौर निर्देशक अपनी पहली feature film New Delhi Times को लेकर आए थे। वो इस फिल्म में शशि कपूर को लेना चाहते थे। बात हुई, शशि कपूर ने हामी भी दे दी, लेकिन जब बजट की बात हुई तो डायरेक्टर ने बताया कि उनका बजट बहुत कम है और कुछ लोग तो बिना पैसे के ही काम कर रहे हैं। तब शशि कपूर ने एक सौ एक रुपये लेकर फिल्म साइन की थी।
शशि कपूर इतने हैंडसम थे कि खुद शर्मिला टैगोर उन्हें देखते ही सेट पर अपने डायलॉग भूल गई थी। एक बार फिल्म कश्मीर की कली के सेट पर शम्मी कपूर अपने भाई शशि कपूर को ले आए थे। शर्मिला ने उन्हें देखते ही कहा, Oh my God, this is Shashi Kapoor. उन्हें देखते ही वो होश खो बैठी थी। ऐसे में उन्होंने कहा, शशि कपूर को सेट से हटाएं, नहीं तो मैं डायलॉग नहीं बोल पाऊंगी। अपनी इसी खूबसूरती का शशि कपूर को नुकसान भी उठाना पड़ा था। खुद शबाना आजमी का भी मानना है कि शशि कपूर को उनकी अच्छी शक्ल की वजह से नुकसान हुआ था। मशहूर निर्देशक श्याम बेनेगल ने शशि के साथ जुनून और कलयुग जैसी फिल्मों में काम किया। उन्होंने भी बताया था कि शशि को ज़्यादातर रोमांटिक रोल्स ही दिए गए उनकी खूबसूरती की वजह से, लेकिन किसी ने उनके टैलेंट को नहीं पहचाना। यही वजह रहा कि वो अच्छे एक्टर होते हुए भी कभी सुपरस्टार नहीं बन सके। दोस्तों, मैं अपना वीडियो यहीं समाप्त करता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को tata bye bye, take care.